हमारे हैदरबाद के दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, COVID-19, कोरोना वाइरस, इसके खिलाफ केवल हैदरबाद या तेलंगाना, हिंदुस्तान में ही नहीं, सारी दुनिया में जंग चल रही है, इस जंग को हमें जीतना है, इस जंग को जीतने के लिए, कुछ मुश्किल डिसिजन भी लेने हैं, इस जंग को जीतने के लिए, आपको और हमको मिलकर, सबसे पहले, सोशल डिस्टेंसिंग का जो फॉर्मुला है, उसको फॉलो करना होगा, जैसा कि Government of Telangana ने G.O.45 निकाल कर कुछ गाइडलाइन्स दिये हैं, जिसके तहट केवल essential services को ही खुला रखा जाएगा, essential services जैसे बच्चों के लिए दूद सप्लाई, medicines, hospital facility, कुछ urgent सामान जैसे समय पर सबजी खरीदना या कुछ ग्रोसरी खरीदना, इसकी अलावा बाकी सब चीज, सब दुकान बंद रहेगी, कल आप लोगों ने जनता कर्फ्यू को 100% successful बना कर एक determination का नमूना आपने पेश किया है, मैं आप सब को इसका मुबारक बात पेश करता हूँ, दोस्तों, अख़बारों में और टीवी चैनल में देखने से आप लोगों को पता चला होगा, कि चाइना में, जब ये वुहान में शुरू हुआ, तो उसके पहले चाइना के जो पडूसी देश हैं, जैसे कोरिया, जापान, थाइलेंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, केवर इन सब देशों को ज़्यादा इंपेक्ट हुआ था, लेकिन इन सब देशों ने जल्दी ही तैयारी करके, घर में रहकर, बंद डिक्लेयर करके, लॉकडाउन करके अपने आपको बचा लिया, जैसा कि आप जानते हैं, ये वाइरस बड़ा घमंडी है, इसको आप जब तक अपने घर बुलाएंगे नहीं, ये खुद चल कर नहीं आएगा, इसका मतलब ये है, कि जब तक आप एक इनफेक्टेड आदमी के नजदीक नहीं जाएंगे, ये वाइरस आप तक नहीं आ सकता है, तो इसलिए इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है धर में रहेंगे, अगर आप धर में रहेंगे, तो ये वाइरस आप तक नहीं आएगा, अगर आप बाहर जाएंगे, दूसरों से मिलेंगे, तो infected लोगों से ये वाइरस आप तक पहुँच जाएगा दोस्तों, हैदराबाद शहर हिंदुस्तान का चौथा सबसे बड़ा शहर है एक करोर से ज़्यादा population इस शहर का है हमारी जिम्मेवारी बाकी सब सहरों से ज़्यादा है आप government के द्वारा दिया गया सभी guidelines, GO45 और बाकी सब issues जो हमारे Chief Secretary साहब, हमारे DGP साहब ने आज press meet में कहा उसको बहुत strictly follow करें Police Department के तरफ से law and order और traffic सभी officer को ये order दिया गया है कि सड़कों पे जो unnecessary भूम रहे हैं उनको रोका जाए हैदराबाद शहर में किसी तरह का auto का movement अब से नहीं होगा Uber, Ola और इस तरह की taxi services बिलकुल allowed नहीं हैं आप लोग अगर ऐसे वक्त पे determination के साथ काम नहीं करेंगे तो यह बिमारी फैलता जाएगा अख़वारों में आप लोगों ने देखा होगा कि इटली और स्पेन शुरू में बहुत लापरवाही के साथ इस बिमारी से लड़ने का planning किये उनकी लापरवाही उनके लिए बहुत महंगी पड़ी आज इटली में चाइना से ज़्यादा मौत हुआ है इस बिमारी के कारण मैं नहीं चाहता हूँ कि जिस गलतियों के कारण इटली और स्पेन में लोगों को नुकसान हुआ वो नुकसान हमारे शहर में हो इसलिए मैं आप से गुजारिश करता हूँ कि आप इस पूरे अड़्वाइस को बहुत सीरियसली लें घर के अंदर रहें घर के बाहर केवल इसेंशियल काम के लिए जाएं जहां तक रात का वक्त है तो रात को एक भी आदमी बाहर सड़कों पर उनको निकलने नहीं दिया जाएगा अगर किसी को जरूरत है मेडिकल एमर्जेंसी का तो मेडिकल एम्बुलेंस को बुलाएं हम लोग हैदराबाद शहर को और तेलंगाना इस्टेट को आपके लिए बचा कर रखे अगर दस इंसान गलती करती है तो ये दस इंसानों की गलतीयों के कारण पूरा शहर परिशानी में पढ़ सकता है इसलिए उन दस लोगों को आप और हम मिलकर डिसिप्लीन के साथ कंट्रोल में रखेंगे मैं पूरी उमीद के साथ आप से ये बात कर रहा हूँ कल आप लोगों ने दिखाया कि हमारा डिटर्मिनेशन क्या है वही डिटर्मिनेशन 31st मार्च तक हम लोगो दिखाना है आप और हम मिलकर हैदराबाद शहर को इस वाइरस से बचाएं अगर इतिहास के पन्नों को आप उल्टें तो आप पहले देखेंगे कि पुराने जमाने में बड़ी-बड़ी महमारी कॉलरा, स्मॉल पॉक्स इस तरह की चीज फैलती थी क्योंकि लोग अपने आप को बचा कर नहीं रख पाते थे आज जब आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर घर के अंदर हम रहेंगे तो अपने आप को बचा सकते हैं तो फिर बाहर सडक पर क्यों निकलते हैं मैं सब से बार-बार गुजारिश कर रहा हूँ बाहर नहीं आए पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से अब सक्त कारवाई की जाएगी अगर बिना बजह के आप बाहर निकलेंगे तो